ओम शांति, आप सबको नमस्ते। आज आपका 202 दिन के ईश्वरी वरदान में हम पहुँच चुके हैं और आज के ईश्वरी वरदान में आगे बढ़ने से पहले हम इस लिंक पर जाएँगे जो कि नए श्रोता हैं, वो जाकर के चेक कर सकते हैं। योगासन, डाइट और साथ ही साथ आपके सोने की कला कि कैसे आप शांति से आराम से सो सकते हैं और सुबह उठते हुए फ्रेश हो सकते हैं, यहाँ पर चेक करिएगा। और अब चलते हैं आज के ईश्वरी वरदान में। परमपिता परमात्मा हमें संतुष्टता के तीन सर्टिफिकेट लेने के लिए बोल रहे हैं। एक नहीं, दो नहीं, तीन सर्टिफिकेट। और वो तीन सर्टिफिकेट हैं क्या, जरा देखें जरा। परमात्मा कहते हैं आज के वरदान में संतुष्टता के त्रिमूर्ति सर्टिफिकेट द्वारा, त्रिमूर्ति तीन सर्टिफिकेट द्वारा सदा सफलता प्राप्त करने वाले, सफलता का राज यहाँ है, करने वाले ऊंच पद के अधिकारी भव। तो विस्तार में चलते हैं। बाबा कहते हैं सदा सफल होने के लिए बाप और परिवार से ठीक कनेक्शन चाहिए। कनेक्शन बिगड़ जाता है परिवार से तो क्या होता है, सफलता मिलती नहीं मिलती, दुआएँ मिलती नहीं मिलती हैं। और परमात्मा की दुआएँ ना मिले तो फिर तो कहीं भी सफल हो ही नहीं सकते। तो देखें इसका मतलब क्या है। परमात्मा कहते हैं हर एक को तीन सर्टिफिकेट लेने हैं। बाप पहला, आप खुद को ही अपने आप को सर्टिफिकेट देना, और तीसरा परिवार से। परिवार मीन्स पूरा वर्ल्ड भी एक फैमिली है और ब्राह्मण परिवार भी एक फैमिली हो गई, आपके आसपास जो रह रहे हैं आपके फैमिली मेंबर्स वो भी एक फैमिली हो गए। तो बाबा कहते हैं परिवार को संतुष्ट करने के लिए अब क्या तरीका है, अपनी जो फैमिली है, चाहे ब्राह्मण फैमिली हो चाहे अपनी खुद की फैमिली हो, उसको संतुष्ट करने के लिए छोटी सी बात याद रखो। छोटी सी बात लेकिन बहुत बड़ी बात है कि रिगार्ड देने का रिकॉर्ड निरंतर चलता रहे। हर किसी को रिगार्ड दो, रिस्पेक्ट दो। हम क्या करते हैं, तू तू मैं मैं करते हैं। मेरी बात अगर सही भी होगी तो दूसरे को, परमात्मा ने कहा था याद है आपको कि किसी की बात अगर आपको लगता है कि वो सही भी नहीं है लेकिन फिर भी उनकी बात सुनो, उनकी बात को हजूर कहो, जी हाँ ठीक है, अच्छा आइडिया आपका, बहुत बढ़िया चीज़ है, लेकिन ऐसे भी करके चेक कर लेते हैं, है ना। परमात्मा कहते हैं किसी की बात को, आइडिया को धिक्कारना नहीं है, वो हो गया डिसरिस्पेक्ट करना। तो ये चीज़ हम बहुत करते हैं अपने परिवार में, फैमिली में, जिस कारण से क्या होता है हम ना रिस्पेक्ट दे पाते हैं ना वो और हमें रिस्पेक्ट देते हैं। और रिस्पेक्ट ना देने की निशानी क्या होती है, यानी कि मुख से बोलेंगे कि आपको डिसरिस्पेक्ट करेंगे, वो आपकी बात नहीं मानते हैं, आपका कहीं भी चीज़ पर नहीं चलते हैं। आप बोलते हो ना कि मैंने बच्चों को इतना समझाया, ये नहीं करना चाहिए था, लेकिन बच्चों ने ऐसे कर दिया। क्यों? क्योंकि आपने उनको डांट के बोला, डिसरिस्पेक्ट करके बोला। अगर आप डिसरिस्पेक्ट करके किसी को बोलोगे तो वो आपकी बात मानेगा ही नहीं मानेगा। तो परमात्मा कहते हैं इसलिए रिगार्ड दो तो सफलता मिलेगी। तो आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं छोटी सी बात याद रखो कि रिगार्ड देने का रिकॉर्ड निरंतर चलता रहे। जहां पे आप रिगार्ड नहीं देंगे वहां पे वो आपकी बात नहीं मानेंगे, वो उनको आपकी बात नहीं मानना ही डिसरिस्पेक्ट देना है आपको। तो ये चीज ध्यान रखिएगा अगर आपके परिवार में हो रहा है, अगर ऐसे हस्बैंड वाइफ के बीच में हो रहा हो या माँ बच्चे के बीच में हो रहा हो, तो ये सारी चीजें भी आप चेक करिएगा।
फिर बाप कहते हैं अच्छा बाप को संतुष्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा? सच्चे बनो। परमात्मा से अगर झूठ बोला तो अपने आप से झूठ बोला। परमात्मा को सच बता दिया, आज मैंने ये गलती कर दी, आज मेरे से ये अच्छा हुआ, आज मैंने ये अच्छा कार्य किया, आज मैंने ये गलत कार्य किया। ये परमात्मा को सच्चे दिल से बताना है, तब जाके परमात्मा आपको मदद कर पाएँगे, आपको सहानुभूति देंगे कि नहीं, आप निरंतर आगे बढ़ते रहो और आपको शक्ति प्रदान करते हैं कि बच्चा गिर गया है, चलो ऊपर उठ जा, अब चल। तो परमात्मा के साथ में सच्चा होना ये सबसे बड़ा सर्टिफिकेट है, दुनिया का सबसे बड़ा सर्टिफिकेट। फिर कहते हैं, और परमात्मा कहते हैं कि स्वयं से संतुष्ट करने के लिए, रहने के लिए अपने आप से संतुष्ट कैसे रहे, कि मैं अपने आप से सेटिस्फाई कैसे रहूँ। आत्मा अपना ही दुश्मन है, आत्मा अपना ही दोस्त है, परमात्मा कहते हैं। उसके लिए सदा श्रीमत की लकीर के अंदर हो। परमात्मा ने जो कहा है, जो सत्य लकीर है, सुबह से लेकर शाम तक क्या करना क्या नहीं करना है, खान पान कैसा होना चाहिए, उठना बोलना देखना सुनना कैसा होना चाहिए, उसमें अगर चलते रहो तो अपने आप से आप सच्चे हो। अगर अपने आप से सच्चे नहीं रहोगे, परमात्मा के अनुसार नहीं चलोगे, अपने आप से झूठ कहोगे, उन चीज़ों के अनुसार नहीं चलोगे, तो नुकसान किसका है? अपना है। तो परमात्मा ये चाहते हैं कि उस लकीर में चले, तब हम अपने आप से संतुष्ट रहेंगे। चलो आज मैंने परमात्मा जो कहा उसके अनुसार चला, मैं अपने आप से खुश हूँ, संतुष्ट हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप कोई चीज़ मिस करते हैं, अगर आप पाजा, अगर आप पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, अगर वो आप नहीं करते हैं और एक दिन ना करें तो कैसा फील होता है? सेम चीज़ यहाँ पर परमात्मा चाहता है कि हम पूजा पाठ जो भी कर रहे हैं या हम मेडिटेशन कर रहे हैं, वो सारी चीज़ अगर करते रहें तो जाकर के संतुष्टता हमारे अंदर रहेगी। फिर बाबा कहते हैं रहने के लिए सदा श्रीमत की लकीर के अंदर रहो। ये तीन सर्टिफिकेट ऊंच पद का अधिकारी बना देंगे। तो सबसे पहले परिवार, फिर रिस्पेक्ट देना उनको, दूसरा परमात्मा के अनुसार चलना, उनसे सच रहना, उनसे झूठ नहीं कहना, छुपाना नहीं। कैसे? आप अपने मन की बातें परमात्मा कह सकते हो, लेकिन छुपाओगे तो फिर गलत हो जाएगा। तीसरा, अपने आप से संतुष्ट होने के लिए अपने आप को सही दिशा पे चलाना, ताकि आप अपने आप से खुश रहो। ये तीन चीज अगर हम करेंगे तो हम किसके ऊंच पद के अधिकारी बन जाएँगे, क्योंकि परिवार भी आपसे खुश है, परमात्मा भी आपसे खुश है और आप अपने आप से खुश हो। इन तीनों में से एक भी चीज अगर कोई असंतुष्ट रहा, परिवार वाले आपके साथ संतुष्ट नहीं है, तो आपको वो आगे बढ़ने नहीं देंगे। आप अपने आप से संतुष्ट नहीं हो, आप परमात्मा के अनुसार नहीं चल रहे हो, आप खुद आगे नहीं बढ़ पाओगे, गिल्ट रहेगा अंदर। और परमात्मा के साथ में अगर आप झूठ कह रहे हो, छुपा रहे हो, तो अंदर तो गिल्ट के अंदर आप डूबते रहोगे। तो ये तीन चीजें अपने जीवन में चेक करिए और चेंज करिए और आगे बढ़ते चलिए। आप सफल रहें, आप सुखी रहें, संतुष्ट रहें। ओम शांति।